I don't recognise you का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। I don't recognise you का मतलब समझने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि रिकग्नाइज की जो स्पेलिंग है वो दो हो सकती हैं, एक R E C O N C O G N I Z E भी हो सकता है और एस ई भी हो सकता है। अमेरिकन इंग्लिश में हम जेड ई लिखते हैं, ब्रिटिश इंग्लिश में एस ई लिखा जाता है। दोनों एक ही शब्द हैं, दोनों का एक ही मतलब होता है, यानी किसी चीज़ को पहचानना। तो I don't recognise you का मतलब होता है कि मैं तुम्हें पहचानता नहीं हूँ या मैं तुम्हें जानता नहीं हूँ या जानती नहीं हूँ, यानी कि सामने वाला जब आपको पहचानने से मना कर देता है तो उसके लिए वो कहता है कि I don't recognise you, यानी कि मैं तुम्हें पहचानता नहीं हूँ या मैं तुम्हें पहचानती नहीं हूँ।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।